Hello guys, welcome back again and welcome back for the part no.3 or lesson no.3. Thank you. So friends, मैंने आप लोगों को last classes में C और D का major chord और scale दोनों का मैंने बता दिया. अभी आगे बढ़ते हैं E note के बारे में. यह E note है, तो इसको हम बनाएंगे E major chord. कैसे बनाता है? यह देखिए. पहले लेंगे E major बला तो सबसे फ़ले हम E लेना पड़ेगा. E लेंगे, फिर G sharp लेंगे, और B. यह तिनों को अगर हम लोग एक साथ प्रेस करेंगे, तो बनेगा E major chord. जिसमें आता है E, G sharp, B. इसाथ से मैं सेम नोटी पकड़ रहा हूँ. तो यह बन गया है आपका E major chord और इसका scale इस प्रकार है. यह बन गया आपका E major का scale यानी सरगम. हिंदी में बोलेंगे सरगम. और इसमें नोट क्या क्या आ रहा है? देखिए. E, F sharp, G sharp, A, B, C sharp, D sharp, E. सेम रिवर्स करेंगे यह. और यह बोल रहा है? तो यह था आज का E major chord और scale का episode. Thank you.